कंगना को अपनी हाई कमांड को खुश करने के बजाए अपनी थोड़ी जिम्मेवारी को समझना चाहिए कि वो एक ऐसे ओदे पे बैठी हुई है चाहे वो एक एक अक्टरस थी अक्टरस होने के नाते भी बहुत सारे लोग उनको फॉलो करते हैं जब आप बे खुदा बातें आप करती हैं और फाल्तू की टिपनिया करती हैं उसका रियक्शन होता है अब आपकी मदर को कोई जो वो शब्द बोलते जो आपने दूसरें की मामों के लिए बोला तो मुझे नहीं लगता आपको भी अच्छा लगेगा तो आपको जब उसका भुगतना पयाओ उसमें अ देहर घोलने के बजाए मलहम लगाएं और मिठास फिलाएं तो शब्द इन चीजों का आपको सामना नहीं करना पड़ेगा उनको तो बठिंडे के लोगों नहीं जवाब दे दिया है कि 13 सीटों में से तीसरे नंबर पे जिस्वे सबसे हायस वोट्स पोल हुई है वो बठिंडा पार्लमेंटरी हलका है बाकी जो एक और दो नंबर में वो पहली बारी खड़ रहे है और ये चोथी बारी खड़ रहे है खड़ी हो रही हूँ और तब भी बठिंडे के लोगों ने पूरे 13 सीटों में से सबसो तीसरे नंबर की वोट्स जो हायस पोल होई है वो बठिंडा से होई है मेरे 9 में से 5 पार्लमेंटरी हलकों में मेरी लीड आई है एक हलका मैं 200 वोट से पीछे रही हूँ और एक हलका 500 वोट से लीड़ आई ए रिकऑड तोर लीड़ आई आई जो उनके आम आदमी के प्रधान बुलाडा से हैं उधर से मेरी रिकऑड तोर लीड़ आई है और ये बढदा शहर में तो आम आदमी पार्टी जहां उमक्मंत्री साथ तीन पूरा प्रसाशन का जोर लगाया, सारी पार्टियां कटी थी, तब भी पहले से ज्यादा डबल रिकॉर्ड की लीड से लोगों ने इस बारी फत्वा दिया है, तो क्लिरली ये फत्वा कॉंग्रेस और आम आदमी के अलाइंस के खराफ है। को देनी चाहिए, क्योंकि वो स्टेज चलाने लाइक है, स्टेट चलाने लाइक उन धाई साल में अभी तक नहीं सीख पाया, ये लोगों ने जवाब दे दिया है। काटी ने हमारे अकाददक साब पे हमले किये, जो सिखों का कतले आम किया। और उस सिखी की एरिया से सबसे जादी लीड साथ सीटे कॉंग्रेस लेके जाए। तो एक सिख के नाते ये दुख तो कही होता है, पर ठीक है, ये लोगों का फत्वा था। और मैं उमीद करती हूँ कि लोग इस चीज़ को पहचाने की जहां आम आदमी और कॉंग्रेस कठी होके लड़ी थिया। मेरे हलके पे इन्होंने बूथ भी कठे कर दिये थे, वोटे भी कठी डाली हैं। तो ये कुर्सी की खाते जो कठे होई हैं, साथ कॉंग्रेस के और तीन आम आदमी के, इन्होंने पार्लमेंट में जाके आप मेरे से लिखके ले लिए जे पंजाब का जे नाम भी लेना है। बाकी बचे तीन, तीन में से एक अभी जेल में हैं, और दो जो हम बचे मैं विश्वास दिला सकती हूं कि शिरोमनिया काली दल पामें चाय अकेले हैं, लेकिन इन बारा बाकियों में से उनसे ज्यादा पंजाब के मुद्दे उठाए जाएंगे, एक-एक मुद्दा उठा के के और अपने पंजाब का जो हक बनता है सेंटर से, उसके लिए पूरी लडाई लड़ोंगे।